नमस्कार साथियों, संजय सर और मेरे यानी विक्रांत सर के द्वारा एक नई अपडेट, जो लास्ट वीडियो में अपडेट हम लोगों ने किया था, उसी के जो क्वेश्चंस बच्चों ने कमेंट बॉक्स में क्वेश्चन पूछे हैं, उन्हीं क्वेश्चंस को लेकर उन्हीं प्रश्नों पर सवाल जवाब, क्योंकि बच्चों के मन में व्यथा बहुत सारी है। क्या इंटरव्यू की तैयारी की जाए, कब से शुरू की जाए, कहां से की जाए, किस प्रकार से की जाए। सर डेमो क्लास की बात करें, इंटरव्यू की बात करें, क्योंकि सरकारी नौकरी लगना आज के समय में जितना मुश्किल है आप देख पा रहे होंगे।
बिल्कुल बिल्कुल। बिल्कुल बिल्कुल।
अगर मैं बात करूं बच्चों के क्वेश्चंस है, आज की वीडियो में आपको क्या क्या मिलने वाला है उन सब पर चर्चा।
बहुत सारे क्वेश्चन।
पहले आप देख पा रहे होंगे KVS एग्जाम रिजल्ट के बारे में, रिजल्ट जल्द आने वाला है, जल्द, क्योंकि जिस प्रकार से बोर्ड रैपिडली काम कर रहा है उसको देखते हुए बैक टू बैक चीजें चल रही है।
बिल्कुल बिल्कुल, बच्चों के दिमाग में सवाल चल रहा है।
उसके बाद रिवाइज्ड आंसर की की बात करेंगे और आंसर की फाइनल कब तक और रिजल्ट कब तक, कौन कौन से पॉइंट संजय सर ने इस वीडियो में डाले हैं जिसको डिस्कशन करने वाले प्रॉपर तरीके से एक बार देख लेते हैं।
बिल्कुल बिल्कुल।
पहला, रिवाइज्ड आंसर की कब तक, पहला क्वेश्चन जो डिस्कशन करेंगे। उसके बाद नेक्स्ट पॉइंट हमारा क्या होने वाला है, क्या नॉर्मलाइजेशन होगा या नहीं, अभी भी संशय का विषय बना हुआ है, क्या नॉर्मलाइजेशन होगा या नहीं, इस पर चर्चा।
बिल्कुल बिल्कुल।
उसके बाद एक और, क्या ऐसा हो सकता है कि डायरेक्ट रिजल्ट बच्चे इंतजार करते रह जाएं, ना आंसर किया है, ऐसा तो खैर होगा या नहीं होगा, इसमें चर्चा करेंगे, क्या ऐसा हो सकता है।
कि डायरेक्ट
तो मैं चलूंगा संजय सर के पास, अगर कुछ और पॉइंट बचते हैं आपके, जैसे कि अब क्या करें भैया, रिवाइज आंसर की के बाद क्या करेंगे, आपका आंसर की आया, ऑब्जेक्शन लगा, फाइनल आ गया, उसके बाद आपका इंटरव्यू, डेमो क्लास, क्या करें, क्या करना है आगे।
बिल्कुल बिल्कुल।
डी ट्रिपल एस बी की राह आसान नहीं है, सुपर टेट की राह आसान नहीं है, इंतजार अभी बाकी है। तो कौन कौन से टॉपिक पे आज हम चर्चा करने वाले हैं, चलूंगा संजय सर के पास। संजय सर बताइए बच्चों को एक बार।
बिल्कुल बिल्कुल। देखिए सर ने ऑलरेडी आपको बता जी, बता चुके हैं, जितने भी सवाल है ना, हमने अपने पास से कोई भी सवाल नहीं लिया है। अभी हमने लास्ट वीडियो बनाई थी तो उस वीडियो पे सर सबसे ज़्यादा जो कमेंट थी वो यही थी।
बिल्कुल।
आप लोगों का सवाल ये था कि डायरेक्ट रिजल्ट आ सकता है क्या सर बिना रिवाइज आंसर की के, और आपका सवाल दूसरा है कि सर रिवाइज आंसर की कब तक आ सकती है, सर नॉर्मलाइजेशन में क्या होगा, मार्क्स बढ़ेंगे घटेंगे, होगा या नहीं होगा। तो ये सारे पॉइंट आप ही के पॉइंट हैं जो हमने यहाँ लिखे हैं। आपके दिमाग में कोई भी सवाल चल रहा है तो आप बता सकते हैं, ठीक है। चलिए तो वन बाई वन सभी पॉइंट पे मैं डिस्कस करने वाला हूँ। आप सभी को एक एक पॉइंट पर मैं लेकर चलता हूँ और वन बाई वन सभी डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहला जो सवाल है आप लोगों के दिमाग में चल रहा है, सर बच्चे पूछ रहे हैं कि सर रिवाइज आंसर की कब तक आएगी।
कब तक आएगी, बहुत एक विषय है।
तो रिवाइज आंसर की से पहले इस पॉइंट पर मैं आप लोगों को लेके चलता हूं, क्या डायरेक्ट रिजल्ट आ सकता है? कितने स्टूडेंट ऐसे हैं सर जो ये सोच रहे हैं कि सर बिना रिवाइज आंसर की के क्या रिजल्ट आ सकता है या नहीं आ सकता है।
बिल्कुल।
तो मेरे भाई मैं आप लोगों को बता दूं कि जब भी सर क्वेश्चन को चैलेंज किया जाता है या आंसर की आती है और आपसे बोला जाता है कि आप क्वेश्चन पर ऑब्जेक्शन करिए, तो इसका मतलब यह है कि कहीं ना कहीं भर्ती बोर्ड फिर से रिवाइज करेगा आंसर की को।
बिल्कुल चैलेंज ऑब्जेक्शन कीजिए,
भाई जब उसने बोला है, अगर मैंने ही आप लोगों को मैंने सौ क्वेश्चन का पेपर बनाया और मैंने आप लोगों से कहा कि भाई ये सौ क्वेश्चन की जो परीक्षा है आप इसके आंसर की के बाद आपको अगर कोई क्वेश्चन गलत लगता है तो आप उस पर ऑब्जेक्शन कर दीजिए।
बिल्कुल करने वाला
इसका मतलब मैं भी जो मैंने आंसर की आप लोगों को दी है इस सौ क्वेश्चन की, मैं इसको फिर से रिवाइज करूंगा। तभी तो मैंने बोला कि आप चैलेंज कर लीजिए।
बिल्कुल सही बिल्कुल सही।
तो रिवाइज आंसर की तो आना तय है हंड्रेड एंड वन परसेंट, एक सौ एक परसेंट तो आंसर की आएगी आएगी। और क्या डायरेक्ट रिजल्ट आ सकता है? जी नहीं आ सकता सर। एक केस देखने के लिए मिल सकता है इसमें, ये केस मिल सकता है कि आपका डायरेक्ट रिजल्ट आए और जिस दिन रिजल्ट आए उसी दिन आपकी या एक दिन पहले फाइनल आंसर किया जाए, लेकिन रिवाइज आंसर की आप लोगों की अवश्य आएगी।
हम्म आ जाए,
आप लोग बिल्कुल भी चिंता मत करिए कि सर हमारी रिवाइज आंसर की नहीं आएगी।
नहीं आएगी,
तो सबसे पहला सवाल आपका क्लियर होता है, रिवाइज आंसर की आएगी, अवश्य आएगी।
बिल्कुल।
और कब तक आ सकती है मैं आप लोगों को बता देता हूं। तो भाई पूरी पॉसिबिलिटी है, पूरी पॉसिबिलिटी इससे पहले ही आ सकती है सर। जितना अनुमान है, जिस हिसाब से जो केवीएस जो भर्ती बोर्ड काम कर रहा है, कहीं ना कहीं बहुत ज्यादा तेजी इस भर्ती में दिखा रहा है।
बोर्ड काम कर रहा है,
तो कहीं ना कहीं आप अगर देखेंगे तो मार्च एंड तक, मार्च एंड तक आपकी क्या है मेरे भाई, आंसर की के साथ साथ रिजल्ट भी आने के पूरे हंड्रेड परसेंट चांस है।
पूरे चांस है, बिल्कुल।
ठीक है, रिवाइज आंसर की आपकी रिजल्ट से हो सकता है कि रिजल्ट जिस दिन आए उससे एक दिन पहले आए, या फिर रिजल्ट के साथ साथ आप लोगों को दे दें, या फिर ऐसा हो सकता है कि एक वीक पहले आपको रिवाइज आंसर की दे दें। तो ये बात सत्य है। जी सर, जी जी
जितने भी अभ्यर्थी सर तैयारी कर रहे हैं उनके लिए छोटी सी चीजें हैं कि सर केवीएस हर बार मार्च और अप्रैल के दौरान ही अपना रिजल्ट फाइनल करता है और जून में वेरिफिकेशन करा के अगले नए सेशन से ज्वाइनिंग दे देता है, नए सेशन से, बिल्कुल।
जी जी बिल्कुल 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 बिल्कुल, क्योंकि नए सेशन जैसे कि सर, सर को काफी अनुभव है, सर ने स, बहुत सारे स्टूडेंट हैं, जैसे कि अभी SD कैंपस के आपने एक स्टूडेंट का इंटरव्यू देखा होगा, तो ऐसे बहुत सारे स्टूडेंट हैं जो ऑफलाइन क्या है हमारे माध्यम से पढ़ के जिन्होंने सिलेक्शन लिया है।
बिल्कुल सिलेक्शन लिया है,
ऐसे बहुत सारे स्टूडेंट आएंगे जो रेगुलर आपको यूट्यूब पर वीडियो मिलती रहेंगी, आप उनको देखते रहना। तो पूरे अनुभव के साथ हम आप लोगों को बता रहे हैं कि मार्च एंड तक क्या है रिवाइज आंसर की तो आएगी ही आएगी, हो सकता है पॉसिबिलिटी है कि सर रिजल्ट भी आ जाए, ठीक है, क्योंकि अप्रैल में, अप्रैल में पूरी पॉसिबिलिटी है कि जो आपकी इंटरव्यू वाली प्रक्रिया है वो प्रारंभ हो जाए, ठीक है।
चीजें फाइनल हो जाएंगी, रिजल्ट भी आ जाए, हो जाए,
तो रिवाइज आंसर की भाई बहुत जल्द आने वाली है, मान के चलिए इसका अगर इस क्वेश्चन का मैं जवाब दूं तो मार्च क्या है, मार्च लास्ट तक क्या है मेरे भाई आपकी जो है रिवाइज आंसर की आप लोगों को देखने के लिए मिलेगी। अब दूसरा सवाल सर चल रहा है बच्चों के दिमाग में, जो स्टूडेंट रेगुलर परेशान है, मैंने लास्ट वीडियो में भी ये पॉइंट डिस्कस किया था।
बिल्कुल बिल्कुल। ये एक सर दर्द है बहुत बड़ा, ये भी
जी जी जी, तो ये नॉर्मलाइजेशन वाली जो प्रक्रिया आपके दिमाग में चल रही है कि सर होगा या नहीं होगा, कुछ स्टूडेंट हैं जो अफवाह उड़ा रहे हैं सर किसी के तीस नंबर बढ़ेंगे, किसी के चालीस बढ़ेंगे, भैया इतना बड़ा भी नॉर्मलाइजेशन का फर्क नहीं पड़ेगा, इतना भी नहीं है कि सर एक बार वहां ऐसा हुआ इतने नंबर बढ़ गए, भाई इतना भी फर्क नहीं मिलेगा।
नहीं होगा। <laughs> बिल्कुल
नॉर्मलाइजेशन जो प्रक्रिया है वो सभी पेपर्स को इक्वल करने के लिए लगाई जाती है। तो क्या नॉर्मलाइजेशन होगा केवीएस में? जी हाँ, केवीएस में जितना हमारा अनुभव है हंड्रेड परसेंट क्या होगा, नॉर्मलाइजेशन होगा।
बिल्कुल।
जितना हमारा और सर का अनुभव है, पूरी टीम का अनुभव है।
जैसे कि लास्ट वीडियो में संजय सर ने बताया था, संजय सर आपने बताया था, हमने अपडेट भी किया था कि जब भी किसी एग्जाम या बोर्ड दो से या एक से दो से अधिक शिफ्ट में और एक से दो दिन में अधिक में पेपर लेता है तो वह नॉर्मलाइजेशन होना निश्चित तौर पर होना ही होना है।
जी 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 बिल्कुल। बिल्कुल बिल्कुल। बिल्कुल बिल्कुल। बिल्कुल बिल्कुल। और देखिए जितने भी सर ऑनलाइन एग्जाम होते हैं, जो भी एक से अधिक शिफ्ट में पेपर होता है तो वहां अभी तक हर भर्ती में क्या है, नॉर्मलाइजेशन होता है।
बिल्कुल हुआ है।
तो आपके भी केवीएस में नॉर्मलाइजेशन होगा, लेकिन नॉर्मलाइजेशन में ये नहीं है कि बहुत सारे नंबर आपके घटा दिए जाएंगे, ऐसा कुछ नहीं है कि गुरुजी बच्चे डर रहे हैं, ये सोच रहे हैं कि सर हमारे मार्क्स बहुत ज्यादा घट जाएंगे, तो इतनी डरने की कोई आवश्यकता नहीं है।
नहीं नहीं
बस आप रिवाइज आंसर की का वेट करिए कि आपकी जो आंसर की आएगी आपकी शिफ्ट में आपके कितने क्वेश्चन बढ़े हैं या कितने क्वेश्चन घटे हैं, उसके बाद नॉर्मलाइजेशन की प्रक्रिया लगेगी, ठीक है, वो रिजल्ट के साथ आपकी लग के आएगी।
नहीं, कितने घटे बढ़
तो नॉर्मलाइजेशन होगा या नहीं होगा, तो जी हाँ, ये भी होगा हंड्रेड परसेंट।
बिल्कुल होगा,
भाई ये वीडियो आप रिजल्ट के बाद भी देख लेना, ये अपना अनुभव हम आप लोगों के साथ साझा कर रहे हैं, ठीक है।
बिल्कुल।
चलिए नेक्स्ट पॉइंट आप लोगों के दिमाग में चल रहा है आ, कि नेक्स्ट दिमाग में चल रहा है क्या डायरेक्ट रिजल्ट आ सकता है, तो डायरेक्ट रिजल्ट नहीं आएगा, आंसर की आएगी। उसी के साथ साथ रिवाइज आंसर की कब तक आएगी, मार्च एंड तक, और रिजल्ट भी हो सकता है कि आपका मार्च एंड या अप्रैल के फर्स्ट वीक तक आपका रिजल्ट आ जाए, ठीक है। अब सबसे बड़ा सवाल आप लोगों के दिमाग में क्या चल रहा है, अब क्या करें।
अब क्या करें
आप दिन भर वीडियो देखते रहते हैं, इधर उधर फालतू की बात करते रहते हैं, ग्रुपों में मैसेज करते रहते हैं कि ये हो जाएगा, मेरे इतने नंबर है, मेरे इतने नंबर है। अरे भाई अब क्या करना है, आप जानते हैं डी ट्रिपल एस बी की वैकेंसी आने है, डी एस एस बी की क्या है वैकेंसी आने वाली है मेरे भाई। सुपर टेट आपका आने वाला है, सुपर टेट की वैकेंसी आने वाली है। उसी के साथ साथ अगर हम बात करें और भी टीचिंग की ऐसी बहुत सारी वैकेंसी हैं जो आपको देखने के लिए मिलेंगी।
सर? बच्चों के पास जो वर्तमान में, जैसे आपने क्वेश्चन बहुत बढ़िया बच्चों के लिए डाला है कि अब क्या करें, अब क्या करें, तो मेरे भाई देखिए, आपका रिवाइज्ड आंसर की, डायरेक्ट आंसर आपका रिजल्ट नहीं आने वाला, रिजल्ट आपका आंसर की के बाद नॉमिनेशन होने वाला है।
जी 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 बिल्कुल बिल्कुल जी जी
तो जिन जो बच्चे चयनित तौर पर चल रहे हैं वो अपने इंटरव्यू की तैयारी करें, क्योंकि डेमो चीजें भी हैं, बहुत सारी चीजें आपके साथ हैं, तो उनकी तैयारी आप लोग शुरू कर सकते हैं।
बिल्कुल, जिनको लग रहा है इंटरव्यू की तैयारी करें। बिल्कुल बिल्कुल
और अगर इसी में मैं आप लोगों को बताऊं मोस्ट इंपोर्टेंट कि आपके पास अगर तैयारी की बात करें बहुत महत्वपूर्ण सर, बस आपका दो मिनट लूंगा मैं। एक तो सर डी ट्रिपल एस बी छोड़ मत देना, बेहतरीन कि अगर बात करें प्रदेश की, देश की राजधानी में यूनियन टेरिटरी में कार्य करने का एक मौका आपके पास है जो बहुत जल्द रैपिडली आप लोगों को मिलने वाला।
बिल्कुल बिल्कुल सर, अच्छी खासी वैकेंसी है, पंद्रह हजार प्लस। बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल
और एक सुपर टेट की अगर मैं बात करूं, योगी आदित्यनाथ के नेतृत्व की बात करूं, तो वहां पर भी आपको एक मौका मिलने वाला है।
मिल बिल्कुल
दो गोल्डन चांस आपके पास है, लेकिन अपनी इंटरव्यू की तैयारी आप लोग करना ना छोड़ें, ये ध्यान रखना मोस्ट इंपोर्टेंट।
बिल्कुल।
और जी जी
जिनको लगता है सर, मैं तो यही कहना चाहूंगा, जिस भी स्टूडेंट को लग रहा है कि भाई देखिए कट ऑफ तो निर्धारित, आपने बहुत सारी वीडियो कट ऑफ की देख ली होंगी, हमने भी कट ऑफ बताई है स्वयं, लेकिन अब आप हम पे भी विश्वास मत करिए, किसी पे विश्वास मत करिए।
बिल्कुल बिल्कुल सेल्फ
अगर आपको खुद से लगता है कि सर हमारा नंबर आ सकता है, ठीक है आ सकता है, तो आप अपनी इंटरव्यू की प्रिपरेशन करते रहे। और सारे दिन थोड़ी है कि इंटरव्यू की प्रिपरेशन करते हैं, उसके साथ साथ आप अपकमिंग जो वैकेंसी है उनकी तैयारी में लगे रहें।
बिल्कुल अपनी तैयारी को ना छोड़ें, बस
बिल्कुल बिल्कुल क्योंकि सिलेक्शन तो सबका होना है नहीं भाई, जितनी वैकेंसी है सिलेक्शन तो उतने ही स्टूडेंट का होगा, तो आप क्यों अपने मार्ग से भटक रहे हैं?
बिल्कुल। बिल्कुल।
क्योंकि आपको एक शिक्षक बनना है तो आप अपनी तैयारी में निरंतर लगे रहिए। आप बिल्कुल भी ज्यादा फालतू की बातों पर विश्वास मत करिए, क्या होगा क्या नहीं होगा।
बिल्कुल।
आपने पेपर दे दिया है, आपकी आंसर की आ चुकी है, मार्क्स आपने चेक कर लिए हैं।
बिल्कुल।
अब रिवाइज आंसर की में थोड़ा बहुत एक दो मार्क्स, दो तीन मार्क्स का मैं बता देता हूं, अगर देखा जाए दो से छह मार्क्स का हो सकता है कि छह क्वेश्चन आपके इतने गलत और ज्यादा आपको मिल सकते हैं, किसी के एक दो क्वेश्चन बढ़ जाए, किसी के एक दो क्वेश्चन घट जाए, और आपका रिजल्ट भी निश्चित आएगा।
डिफरेंस बस। प्लस माइनस
आप क्यों, आप चिंता क्यों कर रहे हैं कि कब आएगा कब नहीं आएगा? तो अपनी तैयारी में लगे रहें भाई। ये छोटी सी अपडेट थी जो वीडियो बनाकर हमने आप लोगों को बताई। तो रिजल्ट बहुत जल्द आने वाला है, ये बात हंड्रेड परसेंट कहीं ना कहीं सर सत्य है।
बिल्कुल।
जितना सर को अनुभव है, सर ने काफ़ी केवीएस के ऐसे बहुत सारे स्टूडेंट हैं जो सर से पढ़े हैं, DSSB, बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल,
Sir KVS DSSB super TET NVS आर्मी स्कूल्स और एक छोटी सा बच्चों को अपडेट जैसे कि आपने लास्ट टाइम बताया था।
जी जी,
SD कैंपस के प्लेटफॉर्म पर जो बच्चे ऑलरेडी पेड बैच में थे या उसके अलावा जो बच्चे हैं सर, वो अपनी demo teaching with mock interview के साथ अपनी तैयारी शुरू कर सकते हैं।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल
20 तारीख से जो सेशन है वो शुरू हो चुका है। एक सेशन ऑलरेडी चल रहा है 15 से और 20 से एक सेशन और चल चुका है। तो अपनी अगर बात करें सिलेक्शन को सुनिश्चित करने के लिए आपने अपना काम कर दिया, आपने एग्जाम दे दिया, एग्जाम के बाद आपके आंसर की फाइनल जिन बच्चों को लग रहा है, जिनका है, मेरा कहना है 120 प्लस भी है सर, एक अंदाजा है 120 प्लस बच्चा जो जा रहा है किसी भी कैटेगरी में है, देखिए कहीं ना कहीं फिर एक डिस्क्लोज चीजें कहीं ना कहीं आती है, जो एनालिसिस है, जो चीजें है, 120 प्लस जो बच्चा जा रहा है, जो भी जो भी छात्र है, जो भी भाई बहन, जो भी 120 प्लस बच्चों आप जा रहे हो, तो प्लीज ये गोल्डन अपॉर्चुनिटी है, अपनी तैयारी शुरू कर दें।
बिल्कुल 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 120 प्लस वाले तो किसी भी कैटेगरी में है, आप अपनी तैयारी में लग जाए तो तैयारी करें।
सीटें बहुत कम है आपको पता है, और एक फाइट बच्चों में, क्योंकि बेरोजगारी का आलम है, सबसे बड़ा कलंक बेरोजगारी का कलंक है, इसे मिटाने का बहुत अच्छा मौका मिला है आप लोगों को, इसको भैया छोड़ना नहीं है।
बिल्कुल बिल्कुल।
और किसी भी जानकारी के लिए, अपडेट के लिए जुड़े रहिए आप लोग।
और बिल्कुल सर, मैं एक छोटी सी बात और ऐड करना चाहूंगा सर। बहुत सारे स्टूडेंट के दिमाग में ये सवाल चल रहा है कि सर क्या हम बिना तैयारी के इंटरव्यू की तैयारी कर सकते हैं?
हम्म।
भाई बिल्कुल बिल्कुल, देखिए आप को देखिए, जैसे अगर आप इंटरव्यू देने जाएंगे, अब आप इंटरव्यू की तैयारी नहीं करेंगे और इंटरव्यू देने पहुंच गए तो निश्चित है कि जो स्टूडेंट तैयारी करके गया है उसमें और आप में अंतर बिल्कुल क्लियर दिखेगा।
वो समय होता सर, इसीलिए सर मॉक टेस्ट बनाए
अगर पहला क्वेश्चन उसने पूछ लिया इंटरव्यूअर ने आपसे कि tell me something about yourself, तो आपके बताने में और जो तैयारी करके आया है उसमें सर बहुत बड़ा डिफरेंस होगा। और फर्स्ट क्वेश्चन से ही वो अंदाजा लगा लेते हैं, क्योंकि मैंने भी बहुत सारे इंटरव्यू दिए हैं कि भी बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, हाँ बिल्कुल, आपके बैठने का तरीका क्या होना चाहिए, बोलने का तरीका क्या होना चाहिए, बिल्कुल बिल्कुल
सर। पीडी पर्सनल डेवलपमेंट हुआ, गेस्चर्स है, पोस्चर्स है, टीएलएम है, सारी चीजें, तरीका है क्या है, बिल्कुल कैसे रिप्रेजेंट करना है, डेमो टीचिंग में कैसे आपको चीजों को बताना है, कैसे इंटरव्यूअर को बच्चे की तरह एंटरटेन करना है कि वो बच्चे क्लास में बैठे हुए हैं और आप एज ए क्या है, टीचर हैं, कैसे अनुभव कराएंगे आप लोग।
बिल्कुल बिल्कुल। और एक बिल्कुल एक बात और है, जो आपकी टीचिंग होगी ना वो आपकी स्कूल में ही होगी। स्कूल में आप क्या रहेंगे, शिक्षक रहेंगे, और जो सामने बैठे रहेंगे वो स्टूडेंट बनेंगे, और आपसे लाइव बिल्कुल देखा जाएगा।
बिल्कुल। बिल्कुल स्टूडेंट बना बनाना पड़ेगा सर, इनको करना पड़ेगा वो काम।
हाँ बिल्कुल बिल्कुल। और बहुत सारे स्टूडेंट के दिमाग में सवाल चल रहा है कि सर इंग्लिश, क्या इंग्लिश में ही बोले?
बिल्कुल बिल्कुल
भाई देखिए, इंग्लिश से होता क्या है भाई, आप सभी को पता है हिंदी में भी हो जाता है, लेकिन जब आप इंग्लिश में थोड़ा बहुत बोलते हैं तो उसका सर प्रभाव अलग ही पड़ता है।
बिल्कुल जी
क्योंकि मैंने भी बीटेक किया है, बहुत सारे इंटरव्यू भी मैंने दिया है, तो इंग्लिश से थोड़ा सा क्या है एक माहौल क्रिएट हो जाता है, बस आप इसे कर सकते हैं
सर, केवीएस की बात करें, केंद्रीय विद्यालय संगठन, एयरफोर्स, आर्मी, एयरफोर्स, आर्मी, राष्ट्र के साथ साथ अंतरराष्ट्रीय, एक देश के साथ साथ केवीएस संगठन की जो ब्रांचेज है वो कहां पर है सर?
और किसी भी कहीं भी आपको जाना पड़ सकता है। बिल्कुल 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 बिल्कुल
अलग अलग देशों में भी है, रिप्रेजेंट करते हैं आप लोग, ठीक है ना।
बिल्कुल।
तो बस यही सब सूचनाएं थी। संजय सर कुछ लास्ट में दो शब्द कहेंगे आप लोगों को?
लास्ट में बस यही कहना चाहूँगा कि आप अपनी इंटरव्यू वगैरह की तैयारी में अच्छे से लगे रहिए। अगर आपको लग रहा है कि हमारा नंबर आने वाला है, रिजल्ट बहुत जल्दी आएगा, टेंशन बिल्कुल नहीं लेनी है, आगे की तैयारी अपनी जारी रखनी है, हमारे साथ जुड़ जाइए। डीएसएसबी हो या फिर सुपर टेट हो या फिर यूपी टेट, सी टेट, जितने भी आपके एग्जाम है सभी के लिए बैचेस स्टार्ट हो चुके हैं।
बैचेस स्टार्ट हो चुके हैं
बहुत अच्छे से हम निरंतर मेहनत कर रहे हैं।
जी।
जैसे केवीएस में भी हमने पूरे यूट्यूब के इतिहास में पहली बार डेढ़ सौ घंटे की महामैराथन तो सिर्फ और सिर्फ आपके परिवार पर ये हुई थी। और ये क्या है, आप इस मैराथन का असर आपको जिस दिन रिजल्ट आएगा उस दिन दिखने वाला है, ठीक है। तो मुलाकात करेंगे आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, take care. Video कैसी लगी कमेंट करके जरूर बताएं, सेशन को अधिक से अधिक शेयर करें। जय हिंद, जय भारत।
Thank you very much.